ए.के. एंटनी के बेटे ने पार्टी के सभी पद छोड़े, ट्वीट पर विवाद, कहा कांग्रेस में बना रहुंगापीटीआई। तिरुवनंतपुरम कांग्रेस नेता ए.के. एंटनी के बेटे अनिल एंटनी ने बुधवार को पार्टी के सभी पदों से इस्तीफा दे दिया। गुजरात में 2002 में हुए दंगों पर आधारित ब्रिटिश ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन (BBC) की डॉक्यूमेंट्री इंडियाः द मोदी क्वेश्चन पर अपने ट्वीट को लेकर हो रही आलोचनाओं के बीच ये कदम उठाया। केरल प्रदेश कांग्रेस कमेटी डिजिटल मीडिया और ऑल इंडिया काग्रेस कमिटी सोशल मीडिया एंड डिजिटल कम्युनिकेशन सेल से इस्तीफे की घोषणा के बाद अनिल एंटनी ने कहा कि उन्होंने पार्टी की प्राइमरी मेंबरशिप से इस्तीफा नहीं दिया है, वह कांग्रेस के कार्यकर्ता रहेंगे। BBC की डॉक्यूमेंट्री पर एंटनी ने कहा था, यह वही लोग हैं जो उन मुख्य लोगों के पीछे थे जो इराक युद्ध के मास्टरमाइंड हैं, जहां गलत फैसलों के कारण हजारों लोग मारे गए। जब ऐसा कोई डॉक्यूमेंट्री बना रहा है और यहां आ रहा है तो देश का कोई भी संबंधित नागरिक कहेगा कि आपको इससे सावधान रहने की जरूरत है। उन्होंने कहा कि बोलने की आज़ादी के लिए लड़ने वाले लोग ट्वीट को वापस लेने के लिए असहिष्णु मांग कर रहे हैं। ट्विटर पर एंटनी ने अपने इस्तीफे का एक हिस्सा पोस्ट किया, जिसमें लिखा है, मुझे अच्छी तरह से पता चल गया है कि आप, आपके सहयोगी और आपके नज़दीकी लोग केवल चापलूसों और चमचों के उस झुंड के साथ काम करने। कांग्रेस नेता अनिल एंटनी भारत को बांटना। गवर्नर डॉक्यूमेंट्री का मकसद। केरल के गवर्नर आरिफ मोहम्मद खान ने BBC की डॉक्यूमेंट्री को उठाया। उन्होंने कहा कि भारत ने जी बीस की अध्यक्षता संभाली है। रिलीज करने के वक्त पर सवाल, इसे रिलीज करने का मकसद भारत को टुकड़ों में बांटना है। के इच्छुक हैं जो बिना कोई सवाल किए आपके इशारे पर काम करें, ये योग्यता का एकमात्र मापदंड बन गया है। अनिल एंटनी ने कहा, इस समय राजनीति मेरी प्रायोरिटी नहीं है। मैं एक कंप्यूटर प्रोफेशनल हूं जिसने लंबे समय तक विभिन्न साइबर डिजिटल क्षेत्रों में काम किया है और इसे जारी रखना चाहता हूं। मुझे लगता है कि इस समय पार्टी और मेरे हितों के लिए यह सही होगा। मैं 2017 में गुजरात चुनाव के वक्त कांग्रेस में शामिल हुआ था। 2019 से शशि थरूर के अनुरोध और उनके समर्थन के बाद पार्टी के लिए काम कर रहा था।